जो देश में ताना साही बिवर्षता थी जे जंग से संबिधान बदलने की मंसा लेकर जो भाजपा चुनाब लड़ रही थी जे जंग से लोक्तांत्रिक मुल्यों का हनन हो रहा था उस पर पावंद लगा और इस देश की जनता ने मेरी लराई उसके लिए थी सत्ता के लिए हैं तो वह लड़ते हैं सत्ता के लिए वह ललाहत रहते हैं कि उसके साहं जाते हैं कभी उसके साहं चले जाते हैं आज देख लिए भाजपा कुछ है सो 1954 हिठ उसको लूज करना परा जनता नली ने मानी हैं पर्धानMONत्री पर्तिरक्षा मंत्री, ग्री मंत्री, बित मंत्री, कई-कई राजियों के मुख मंत्री और एक अकेला तेयस्वी अभी मन्नू की तड़ा सब को बेजते हुए और उसके बाद भी आज भी बिहार का सबसे एक नंबर पार्टी सबसे ज़्यादा भोट लाने वाला पार्टी राजियों जनता जबना सबसे ज़्यादा परसेंटेज सबसे ज़्यादा की लराई नहीं लड़ते हैं जनता की लराई लड़ते हैं जनता के मुद्दों की लराई लड़ते हैं पूरे चुनावी कंपेन में आप देख लिजीए कि तेवसी जी ने जनता के मुद्धों को उठाया चाहिए वरोजिगार का सवालो, बिलजिगारी का सवालो, नौकरी का सवालो जवाब उनको देना है कि जातिये जन्गन्ना इस पूरे देश में कब करवाईएगा जवाब उनको देना है कि जो आरक्षन जो यहां पर बढ़ाया गया उसको नौमी और सुची में सामिल कव करवाईएगा जीरो पर फिर बात करें जो चार सीट आता है यानि चार से पीछा नहीं छूट रहा है हम इंसे पूछेंगे कि जो लोगसमा चुनाव की परिनाम आये हैं इतनी मैनत करने के बावजूर जब चार सीटे आती है तो क्या यह इंसे संतुष्ट है या और आगे का लगा रहे थे हागे करें रहे नुमान कि और अच्छा हो सकता था नहीं हम लोग उमीद करते थे कि और भी आम लोगसमझते थे कि समझ रहे थे आना चाहिए लेकिर अब चुकि Андाडनवल के सामनें हाग मा जो नहीं तृक सकते हैं अब यह तो मत कहिए कि नहीं तृक सकते अ Penge आप दूस ने सीट हमको 4 आया हूँ लेकिन आप देखिए तो वोर्ट मेरा काफी बड़ा है उनिस के तुलना में आप देखिएगा तो हम अब विहार में सभी दलों से जादे हमको भोट आया है एक करोर से उपर भोट हमको आया है लेकिन ज़िवाले करें थे मात 80,000 आया है यह बढ़ाच रहा के बढ़ाच रहा के बढ़ाच रहा किया जबकि भाजपा और जनता दलिव जो है 120 से नीचे है तो भोट परसेंटेज मेरा बढ़ा भोट बढ़ा सीट भलेंच आया है लेकिन आप देखिएगा रियल्ट देखिए आप तो कई ऐसे छेतर हैं लगवग एक दरजन ऐसे छेतर हैं जहां पर मारजपा भोट से हम चुनाब हारे हैं तो इसलिए उपलवदी तो हुई एक तरफ सत्त है, सासन है, परसासन है सारी बेवर्शता है, दुशे तरफ अकेला एक तेस्वी जो असलो लडाई लर रहे थे ने, महा गटबंदन थी लेकिन एक अकेले तेस्वी जी लराई लर रहे थे उनके नितित में लाई भोड़ा था आप देख लिजिए माहा घडबंदन के और भी जो नेता थे माने उनलों का काज के अपचारिकता का निर्वा हुआ लेकिन आप देख लिजिए कि 16 बार 17 बार मानने हैं परधान मंत्री जी को यहाँ पर आना पड़ा ग्रीम मंत्री जी कितना बड़ आए, प्रतिरक्षा मंत्री आए, मुख मंत्री आए मद परदिश के, मुख मंत्री आए उत्तर परदिश के, मुख मंत्री आए 36 गड़ के, केंद्र सरकार के कितने मंत्री यहां पर आए, दरजनों मंत्री यहां पर आए, तो जहाँ पर पुड़ा भारत सरकार, बिहार सरकार, बिहार के मानिये मुख मंत्री, भारत सरकार के मानिये परधान मंत्री, पर्तिरक्षा मंत्री, ग्रीम मंत्री, बित मंत्री, कई-कई राजियों के मुख मंत्री और एक अकेला तेयस्वी, अभी मन्नू की तड़ा सब को ब बोट लाने वाला पाटी राष्ट ये जनतादल बना और हमने प्राप्त किया है आज आप देख लिजिए भाजपा कुछ चार सिट उसको लूज करना परा जनतादल उसको चार सिट लूज करना परा तो वे लूजर रहे हैं हम तो गेनर रहे हैं अब वह जो अब कि आदत हो गई है हम जो है सेंटर में घूम रहे हैं हमारे आगे विजिए हमारे अलवा इनका काम हो ही नहीं सकता है नहीं कौन बोल रहा है बाटी वाले कह रहे हैं जादियु वाले तो वहां पर अब जो सो अब कौन किसके सास्थ लटका हुआ है इतनल लोग देख रहा है किसको सहरा चाहिए भाजपा को सहरा चाहिए इनको इनको सहरा चाहिए उनको आपको नहीं सहरा चाहिए ने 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 अब तर नितीज कुमार को नहीं फैसला करना है ने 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 नितीज कुमार देखिए वह निचले अस्तर तक का सोच उनलों का है राजनिती अपनी कि आखिया नगैए है इस चुनाब कंपेनिग में जील भेजने का धमकी दिया गया तुम ताम किया गया पड़िवार को गाली दिया गया सब्सक्राइब कभी आपने देखा कि टीशुषी जी ने मरजादा का उलंगन किया हूँ अभी कह रहे हैं कि नितिश कुमार बहुत नितीजी को बेराबर एक कभी कोई रूप में बोला गया क्या क्या नहीं कहा गिया बताया मैं तो संतुष्ट हूँ कि मैं संतुष्ट इसलिए हूँ कि जो देश में ताना साही बिवर्ष्टा थी जिस जंक से संबिधान बदलने की मनसा लेकर जो भाजबा चुनाब लड़ रही थी जिस जंक से लोक्तांत्रिक मुल्ले का हनन हो रहा था उस पर पावंद लगा और इस देश की जंता ने मेरी लराई उसके लिए थी सत्ता की लराई तो वे लोग लरते हैं सत्ता के लिए वे लराई तो रहते हैं कि उसके साथ चले जाते हैं यह तो उन लोग जो से इधर से उधर करते हैं राजत कहीं इदर से उदर किया अपने सिदान तो समझा होता किया चाहे लालो जी को जेल जाना पड़े चाहे जो सत्योसी जी को धमकी देखर आप जो समझा होता नहीं किया हम सत्ता की लराई नहीं लड़ते हैं जनता की लराई लड़ते हैं जनता के मुद्दों की लराई ल महिलाओं का सवाल हो जमानों का सवाल हो मर्दूरों का सवाल हो दलितों का सवाल हो फिचरों का सवाल हो अति पिचरों का सवाल हो अल्फ संखेकों का सवाल हो इन लोग को आप देख लिए उठा कर देख लिए कि क्या ही लोगों का भासन रहा है तो हम कामयाब रहे कि आज उस प्रधान मंत्री बनना उनके लिए परधान मंत्री का कुर्षी सबसे बड़ा प्यारा है हमारे लिए जनता का मुद्दा जनता प्यारा है मैंने उस चीज पर रोक लगाया मैंने नहीं देश की जनता ने रोक लगा दिया अब आप मरमानी नहीं कर सकते हैं आप सम्मिधान के साथ छेरखानी नहीं कर सकते हैं सम्मिधानिक संस्ताओं की अवहिलना करना उनकी स्वायता को आप नहीं छिन सकते हैं जद्यू के MLC है निरज कुमार उन्होंने कहा कि जैसे 2005 के बाद से रादनितिक सन्यास ये कह सकते हैं कि रादनिती से हट गए है लालु यादव वैसे ही तेजस्पी यादव को भी अब आराम करना चाहिए बेडरस करना चाहिए क्योंकि मुद्दा उनके पास अब कुछ बचा ही नहीं है हार देखी चुके हैं चार सीट लाए है उस पर किस मूझ से बिहार की जंता को जवाब देंगे जवाब को देना है कि जो आरक्षन जो यहां पर बढ़ाया गया उसको नौमी और सुची में सामिल कब करवाईएगा जवाब उनको देना है कि MSP लागू कब करवाईएगा जवाब उनको देना है जनता दल्यू को जवाब देना है कि यहां साहब आप जिनके साथ जा रहे हैं कल तक जो आसो यह सवाल था कि भीयार को विशेस राज का दर्जा आप हाथ मिलाने जा रहे हैं तो क्या विशेस राज का दर्जा का घोसना हो गिया क्या जो आसो जाती जनगना कराने का घोसना हो गिया क्या अरक्षन का दायरा ब्रहाने का घोसना हो गिया जवाब उनको देना है मेरा मुद्दा तो जंता का मुद्दा है